Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे टाइड वाटर कंपनी के बारे में। फ्रेंड्स, ये स्टॉक में जिस हिसाब से करेक्शन काफ़ी दिन से चल रहा था, तो ये स्टॉक में हम अभी क्या करके चलेंगे, क्योंकि हमने पहले भी एक बार ये स्टॉक को भी कवर किए थे, लेकिन उस टाइम पे काफ़ी सारे फ्रेंड्स जो उस लेवल पे बाइंग किए हुए हैं तो उनको अभी क्या करके चलना चाहिए। ये स्टॉक में अभी तक मूवमेंट भी इतना ज़्यादा मूवमेंट देखने को नहीं मिला है, तो ये स्टॉक में उनको होल्ड करके चलना चाहिए या तो फिर निकल जाना चाहिए, या तो फिर फ्रेश बाय कर सकते हैं, या तो फिर जिन्होंने अपर लेवल पे बाइंग करके अपना पोर्टफोलियो में रखे हुए हैं तो उनको इसमें एवरेजिंग करना चाहिए कि क्या करना चाहिए, इस वीडियो में इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो अगर इस चैनल पे आप नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई स्टॉक है तो उसका एनालिसिस देखना चाहते हैं, यहाँ पे जाके जरूर देख सकते हैं। उसके साथ में अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में जरूर शेयर कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपके लिए अलग-अलग प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है, आप जरूर विजिट कर सकते हैं। अगर आप Stock Market में न्यूली एंटर किए हैं तो इस हिसाब से यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस का भी प्लेलिस्ट अलग बनाया हुआ है, यहाँ पे आप जरूर विजिट कर सकते हैं। उसके बाद में जीटीडी ऑर्डर कैसे लगाते हैं, आरएसआई वगैरह कैसे सेट करते हैं, तो ये सारे वीडियो यहाँ पे अलग-अलग प्लेलिस्ट बनाया हुआ है। पोर्टफोलियो रिव्यू का भी प्लेलिस्ट अलग बनाया हुआ है, यहाँ पे लॉन्ग टर्म स्टॉक का भी अलग प्लेलिस्ट है। अगर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे swingtrade का भी अलग प्ले, प्लेलिस्ट है। तो ये सारे प्लेलिस्ट अलग-अलग बनाए हुए हैं, जरूर आप विजिट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो अगर हम टाइड वाटर की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए, ये जो स्टॉक है पहले यहाँ पे ऑल टाइम हाई के पास जब गया था ना इसी साल में, तो यहाँ पे ये छत्तीस सौ चौरानवे के पास में बिल्कुल गया था। उसके बाद में स्टॉक में बिल्कुल करेक्शन आया है। जब तक करेक्शन आके ये स्टॉक अभी 1575 के पास में ट्रेडिंग हो रहा है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन तक का अगर हम देखेंगे स्टॉक में कितना परसेंटेज का करेक्शन आ चुका है, ये स्टॉक में एक बहुत बड़ा करेक्शन आ चुका है। अगर आप इस हिसाब से करेक्शन को भी मेजर करेंगे तो यहाँ पे देखिए कितना परसेंटेज का करेक्शन इस हिसाब से हुआ है स्टॉक में। देखिए अभी यहाँ तक का एक 57% का करेक्शन हो चुका है ये स्टॉक में। तो ऐसा सिचुएशन पे हमें क्या करके चलना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे फ्रेंड्स के मन में तो यही सवाल है ना, तो इतना बड़ा जब करेक्शन स्टॉक में हो जाता है, ऐसा सबका मन में फीलिंग आता है, ऐसा तो नहीं होगा कि रिलायंस पावर की तरह नीचे चलता जाएगा चलता जाएगा, येस बैंक की तरह नीचे चलता जाएगा। ये सारे जो फीलिंग है ना, तो ये सारी चीज़ के बारे में इस स्टॉक में इस वीडियो में बात करेंगे। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये कंपनी किस बिजनेस में है, एक्चुअल कंपनी यहाँ पे अगर देखा जाएगा, कंपनी बहुत पुरानी कंपनी है जो कि 1928 को इस सेगमेंट में स्टार्ट हुआ था। कंपनी का अगर प्रोफाइल की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए, कंपनी इस इंडस्ट्रियल सेगमेंट में जब एंट्री हुआ था यहाँ पे 1928 को, कंपनी का क्या प्रोडक्शन है, हाई क्वालिटी यहाँ पे लुब्रिकेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ठीक है, ये लुब्रिकेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। इसका अगर हम यहाँ पे प्रोडक्ट की बात करेंगे तो यहाँ पे इनका जो फेमस ब्रांड है भीडल के नाम पे हम सब जानते हैं कि मोटरसाइकिल का जो भी यहाँ पे लुब्रिकेंट ऑयल होता है, ये लुब्रिकेंट ऑयल वगैरह बनाते हैं।
तो बेसिकली ये स्टॉक में अगर इसी हिसाब से देखा जाएगा तो यहाँ पे कंपनी एक स्मॉल कैप स्टॉक है 2740 करोड़ का यहाँ पे मार्केट कैप है। अगर कंपनी का अगर आरओसी की बात करेंगे 25 परसेंटेज का आरओसी है, यहाँ पे प्रमोटर प्लेस भी ज़ीरो है और प्रमोटर होल्डिंग जो है 57 परसेंटेज का प्रमोटर का होल्डिंग है। और सबसे जो अच्छी बात है ना, ये स्टॉक डेट फ्री कंपनी है, ये सबसे बहुत बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है, डेट फ्री कंपनी है। अगर कंपनी में डिविडेंड यील्ड की बात करेंगे 3.878 परसेंटेज का डिविडेंड यील्ड है, जिन्होंने अभी इन्वेस्टमेंट करेंगे स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए तो उनको ये बेनिफिट मिल सकता है, जो कि डिविडेंड की अगर हम देखते हैं तो जहाँ पे डिविडेंड बढ़िया से डिविडेंड के लिए अगर आप इंतजार कर रहे हैं कोई कौन सा स्टॉक में एंट्री करेंगे तो ये स्टॉक आपके लिए बहुत अच्छा स्टॉक हो सकता है। लेकिन मेरा जो पर्सनल व्यू है, मैं कभी डिविडेंड के लिए कोई भी स्टॉक में एंट्री नहीं लेता हूँ। मैं हमेशा, मैं ज़्यादातर swingtrading करता हूँ, तो उसी बेसिस पे उस टाइम पे अगर हमारा पोर्टफोलियो में स्टॉक रहेगा तो हमें डिविडेंड मिल जाता है, ठीक है। तो अगर कंपनी का अगर हम प्रॉफिट की बात करेंगे, सेल्स की बात करेंगे, सेल्स तो बढ़िया से ग्रोथ होते जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे अगर नेट प्रॉफिट की बात करेंगे, नेट प्रॉफिट 32 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि लास्ट सितंबर से अभी के सितंबर में अगर देखेंगे तो यहाँ पे 20 परसेंटेज का फॉल आया है। तो इस हिसाब से लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम प्रॉफिट की बात करेंगे, 139 करोड़ का प्रॉफिट है। और अगर सेल्स की बात करते हैं तो यहाँ पे 1400 करोड़ का सेल्स है, जो कि बेहतरीन सेल्स निकल करके आया है। तो इस हिसाब से रिजर्व भी ग्रोइंग होते जा रहा है, रिजर्व में भी प्रॉब्लम प्रॉब्लम इतना नहीं है। प्रमोटर का होल्डिंग भी बेहतरीन प्रमोटर का होल्डिंग है, 57 परसेंटेज का प्रमोटर का होल्डिंग है। तो अगर इस स्टॉक में आगे के लिए हम देखेंगे तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक जिस हिसाब से बेयरिश जोन में चल रहा था, अभी मुझे लग रहा है कि ये स्टॉक अभी थोड़ा सा तेजी दिखा सकता है, क्योंकि आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे स्टॉक में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत बड़ा वॉल्यूम के साथ में यहाँ पे बाइंग किया हुआ है। देखिए यहाँ पे दो दिन में बहुत बढ़िया सा बाइंग हुआ है। यहाँ पे सेकेंड दिसंबर को और थर्ड दिसंबर को यहाँ पे वॉल्यूम थोड़ा सा अच्छा वॉल्यूम यहाँ पे क्वांटिटी के साथ में ट्रेडिंग हुआ है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे भी बढ़िया सा वॉल्यूम के साथ में यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। तो इस हिसाब से मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अभी आप बिल्कुल एंट्री करके चल सकते हैं। अगर आप फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, फ्रेश अगर बाइंग करना चाहते हैं, swingtrading के लिए स्टॉक को लेना चाहते हैं, तो आप इस लेवल पे थोड़ा सा क्वांटिटी लेके चल सकते हैं, ठीक है, जो कि बहुत बड़ा सा करेक्शन के बाद में स्टॉक आपको मिल रहा है, ठीक है। आपको इस टाइम पे डरना नहीं है, अगर डरेंगे तो प्रॉब्लम है, क्योंकि स्टॉक में कोई जहां पे कॉर्पोरेट गवर्नेंस का इशू होता है, ये सारा चीज इशू होता है, तो उस टाइम पे हम डरते हैं। लेकिन ये स्टॉक क्यों यहाँ पे करेक्टेड हुआ, अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक में बहुत ज़्यादा सा एक रनअप हो चुका था। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 870 लेवल से स्टॉक में कितना, मतलब एक शॉर्ट टर्म में कितना परसेंटेज का रिटर्न दिया था, देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 300 परसेंटेज का रिटर्न दिया था, जो कि 68 डेज में। जब ऐसे ही स्टॉक भागता है ना, उस टाइम पे हमें बिल्कुल अपने आप को इमोशन कंट्रोल में रखना चाहिए। मैं हमेशा वही एक चीज़ बताता हूँ कि जब स्टॉक भाग भाग रहा होता है उस टाइम पे हमारा इमोशन को हमें कंट्रोल करना होता है, ठीक है। जब अच्छा सा वैल्यूएशन पे हमें कोई स्टॉक मिलता है उसी टाइम पे हमें एंट्री लेना चाहिए।
ठीक है ना। तो अगर इस हिसाब से अगर देखेंगे तो यहाँ पे मुझे लगता है अगर आप इस लेवल पे भी बाइंग करके चलते हैं तो बहुत बढ़िया सा आपको आने वाले दिनों में बहुत बढ़िया सा प्रॉफिट मिल सकता है। जो फास्ट टारगेट आपका रहेगा तो आप फास्ट टारगेट यहाँ तक के लिए आप इस स्टॉक को लेके चल सकते हैं। अगर आप फास्ट टारगेट तक का अगर देखें कितना परसेंटेज का गेन मिलता है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक सिक्सटी परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि फास्ट टारगेट रहेगा टू फाइव थ्री वन। पहला टारगेट के लिए आप चल सकते हैं जो कि टू फाइव थ्री वन के लिए चल सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिक्सटी परसेंटेज का गेन मिल सकता है। इसके लिए हो सकता है आपको सिक्स मंथ्स लग जाए, हो सकता है कुछ सिक्स टू नाइन मंथ्स भी लग सकता है। कोई इतना हम तो कोई इस चीज़ का हम प्रेडिक्शन जिस हिसाब से कर रहे हैं अभी मार्केट में कभी-कभी ऐसा भी होता है, हमारा प्रेडिक्शन जहाँ पे सिक्स मंथ्स होता है हो सकता है वहाँ पे हमें थ्री मंथ्स में भी कवर हो जाता है, हो सकता है उस टाइम पे बहुत जल्दी कवर हो जाता है, लेकिन इस चीज़ का हमें कोई ये नहीं है। लेकिन मेरे को मुझे ऐसा लगता है इस स्टॉक में अगर आप अभी पोजीशन बना के चलेंगे तो आपको सिक्स टू नाइन मंथ्स में ही आपका टारगेट अचीव हो सकता है, ठीक है। उससे अगर जल्दी हो गया तो बहुत अच्छी बात है। जैसे कि भारत रसायन में हमारा टारगेट अचीव हुआ है, जैसे जेपी पावर की बात करेंगे, मैंने बल्कि जेपी पावर के बारे में आपको बताया नहीं था तो, लेकिन वहाँ पे भी मुझे प्रॉफिट मिला। और डेल्टा क्रॉप के बारे में बात करेंगे, डेल्टा क्रॉप के बारे में बात किया था तो वहाँ पे भी उसी हिसाब से स्टॉक उसी रेंज पे चल रहा है, ठीक है। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक को आप बाइंग करके चल सकते हैं। तो पहला टारगेट आपका रहेगा टू फाइव थ्री वन। जो सेकंड टारगेट के बारे में फ्रेंड्स बात करेंगे, सेकंड टारगेट जो आपका रहेगा यहाँ पे आप ये लेवल के लिए सेकंड टारगेट के लिए आप चल सकते हैं, ठीक है। ये जो लेवल की अगर बात करेंगे यहाँ पे three five three thousand five hundred का लेवल तक आप लेके चल सकते हैं। अगर थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक का भी ये स्टॉक आप पोजीशन बना के रखते हैं तो आपको कितना परसेंटेज का प्रॉफिट मिलता है देखते हैं फ्रेंड्स। अगर 3500 तक का स्टॉक में आप बने रहते हैं 125 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। इसके लिए अगर आपको दो साल भी लग जाए ना तो फिर भी कोई बुरा नहीं है। 125 परसेंटेज का अगर गेन मिल रहा है आपको दो साल भी इसमें लग जाए तो बहुत बेहतरीन गेन होता है, ठीक है। तो ऐसा टाइम पे आपको बाइंग करना होता है, जिस टाइम पे मोमेंटम में स्टॉक भाग रहा होता है ना उस टाइम पे अपने आप को कंट्रोल के साथ में बैठना होता है और अपना टारगेट को हमेशा इंटैक्ट करके रखिए। जब स्टॉक भाग रहा होता है उस टाइम पे आप अपना जो टारगेट मन में अपना डायरी में लिखे होंगे उसी टाइम पे आपको निकल जाना है। मैं क्यों इस चीज़ का बार बार जिक्र कर रहा हूँ फ्रेंड्स, आप देखिए मैं हमेशा ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करता हूँ, इसीलिए मैं भी आपको बोलता हूँ जब बाय कर रहे होते हैं ना उस टाइम पे ट्रेडिंग जर्नल आप जरूर मेंटेन कीजिए, क्योंकि आपको याद नहीं रहेगा आपको कौन सा टारगेट के लिए लेके चलना है। अगर आप ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि ये स्टॉक का टारगेट यहाँ तक का मुझे लेके चलना है, ठीक है। इस चीज़ को आपको देखने के लिए तो ये सारे वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे देता हूँ, जो कि इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। फिर भी अगर आप यहाँ पे अगर आप आके देखना चाहते हैं ट्रेडिंग जर्नल कैसे मेंटेन करते हैं, स्टॉक को कैसे सिलेक्शन करते हैं, तो यहाँ पे आपको आना है ट्रेडिंग व्यू ट्यूटोरियल में। यहाँ पे आके तो आप आके देख सकते हैं। देखिए अगर आप यहाँ पे आएंगे ना तो यहाँ पे सारे वीडियो का आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ट्रेडिंग ट्यूटोरियल का वीडियो मिल जाएगा, यहाँ पे swingtrade कैसे सिलेक्ट करते हैं, तो यहाँ पे एसआईपी मोड में कैसे स्टॉक में एक अच्छा सा ग्रोथ मिल सकता है, ये सारे वीडियो का यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आप जरूर आके देख सकते हैं। उसके अलावा और एक भी प्लेलिस्ट है जो इसको भी आप विजिट कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे जो बेसिक बिगनर है, तो ये वाला वीडियो भी आप जरूर आके चेकआउट कर सकते हैं। तो इस, इस प्लेलिस्ट में आपको वो वाला वीडियो भी मिल जाएगा जो कि ट्रेडिंग जर्नल वाला वीडियो, ठीक है। मैं आपको एंड स्क्रीन में भी उसका वीडियो का लिंक दे देता हूँ, आपको जरूर विजिट कर लेना है, वो वीडियो को जरूर आपको देखना है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक बहुत बढ़िया सा आपको उसको एंड स्क्रीन पे मैं उसका लिंक भी दे देता हूँ, आप जरूर जाके उसको देख लीजिए, जो कि ट्रेडिंग जर्नल को हमें कैसे मेंटेन करना होता है। सॉरी फ्रेंड्स, कुछ यहाँ पे वीडियो चालू हो गया था, तो उसके लिए आपको ट्रेडिंग जर्नल वाला मेंटेन जरूर कर लीजिएगा। तो उसी बेसिस पे जब स्टॉक अभी आप बाय करके चल रहे हैं ना, आपको जो टारगेट लेना है उसमें आप ट्रेडिंग जर्नल में जरूर मेंटेन कीजिए कि मुझे इतना टारगेट पे निकलना है। तो उस हिसाब से आप हमेशा जब उसको चेकआउट करेंगे ना, तो आपके दिमाग में रहेगा कि ये टारगेट पे मुझे निकलना है। स्टॉक जिस टाइम पे भाग रहा होता है ना, उस टाइम पे फोमो का चक्कर में हम भी उस टाइम पे टारगेट को बढ़ाते चलते हैं। ये गलत प्रैक्टिस है फ्रेंड्स। ये शुरुआत में मैंने भी ऐसा गलत प्रैक्टिस किया था, जो भी मुझे फिर बाद में उस चीज़ का पछता, मुझे फिर बाद में लॉस हुआ। इस चीज़ को आप बिल्कुल कंट्रोल में रहना है। जब आपका टारगेट प्राइस आ जाएगा उस टाइम पे इमीडिएटली प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाइएगा, क्योंकि कभी टीवी में बोलते हैं, कभी सोशल मीडिया में, मीडिया में ये सारी चीज़ वायरल होता है कि स्टॉक बहुत आगे तक जाएगा, ये टारगेट बताएंगे, ऐसा बिल्कुल आप फोमो में नहीं पड़ना है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।